बात करते हैं बुलिटिन की ग्वालियर से मिल रही बड़ी ख़बर के साथ जहां पर उपचुनाफ से पहले बीज़ेपी को एक बड़ा जटका लगा है जटका ये है कि बीज़ेपी युवा मोर्चा के मंडल अध्यक्ष समय 200 कारे करता कॉंग्रिस में चले गए कॉंग्रिस का दामन थामा है आपको बता रहें कि ग्वालियर पूर्विधान सबाशेद्र के ये सभी युवा कारे करता पिसले दिनों भी आपने देखा कि काफी लोग बीज़ेपी छोड़कर कॉंग्रेस में सामिल हुए है और आगे भी बीज़ेपी से बहुत से लोग जो बिना लालसा के बिना पद के बिना किसी उसके अविलासा के हमारे साथ आ रहें सिर्फ पार्टी के साथ जूड़ने के लिए पार्टी के सिधानतों को कॉंग्रेस के विचारों के साथ जूड़ना चाहते हैं कांग्रेस के साथ जूड़ना चाहते हैं हम उनका स्वागत करते हैं और आज जो साती जूड़ रहे हैं उनका भी मैं स्वागत और अभी ननन करता हूँ तो देखें उप्चुनाव से पहले बीजेपी को ये बड़ा जटका लगा और सबसे मैटपूल बात ये है कि उप्चुनाव होने है उप्चुनाव में ग्वालेर चंबल की 16 सीटे शामिल है और उसी बेल्ट से ये कारेकर्टाप कॉंग्रिस का दावन थाम रहे हैं जो निशित दोर पर बीजेपी के लिए इस वक्त मुश्किल बढ़ाने वाला दोर कॉंग्रिस दफ्टर में 200 से ज़ादा कारेकर्टाओं ने कॉंग्रिस की सदसिता ले लिए उप्चुनाव से पहले बीजेपी के लिए मुश्किलें बढ़ती हुई बीजेपी युबा मोर्चा के मंडल अध्यक्ष समेथ 200 कारेकर्टाओं ने कॉंग्रिस की सदसिता ले ली है कॉंग्रिस के खेमे में शामिल हो गया है जबसे चिंता वाली बात ये है कि गॉलियर और चंबल की 16 सीटे हैं जहां पर उप्चुनाव होना है और इन चुनावों में बीजेपी का जीतना काफी जरूरी ताकि सरकार स्थिर रह सके कॉंग्रिस की भी जुगत है कि वो इन उप्चुनावों में 24 सीटों पर जीत दर्च करें इस ख़वर पर हम जारा चर्चा करेंगे मारसाथ अजीट सिंग भदोरिया कॉंगर्स का पक्ष़ रखने के लिए जुर गया है हमारे साथ कमल माखी जॉनि ब्जूपी का पक्षर रखने के लिए जुर गया है आप दोनों काई बहुत स्वागत है बंसे लिए उस बार कमल माके जाने जी सबसे पहले आपी के पास सारी उसर यह तो बड़ा जटका हो गया क्योंकि ग्वालियर चंबल की तो 16 सीटे इसमें शामिल है उप्चुनाब में और ऐसे में अगर कारकरता दावन छोड़कर जाएंगे तो जीत के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ेगी मानी जिंद्याजी के सास्थ है अजीट जी एक तो प्रमान मांगा जारा दूसरी बात तो यह कहीं जा रही है कि इससे डबल संख्या में ट्रिपल संख्या में मैं तो काहूंगी जो कारे करता है वो कॉंग्रेस का दामन छोड़कर बीजिपी में शामिल होंगे क्या काहेंगे देखिये पहले तो आरणी अद्देक जी यह बता दे कि यह जो मंडल अद्देक्ष हैं क्या यह मंडल अद्देक्ष नहीं है आपके बादियंता यहा मोर्चा के सबसे पहले तो वही इस चीज़ को क्लियर करते हैं और दूसरा मेरे को घृष्यात पर लग रहा है रोमिता जी अपने आपको विश्व की सबसे बड़ी पार्टी कहने वाले हैं, उस चीज के डिपेंड कर रहे हैं कि किसके साथ कौन लोग अब हमारे यहां सामिल होने वाले हैं, मतलब कब आसा मैं हैं कि दूसरी पार्टी के या दूसरे लोग हमारे यहां सामिल हो, तब हमारी पार्टी क सबसे बड़ी पार्टी कहते हैं यहां तक इस्तिती है रोमिता जी आधर्टी आध्यक जी खुद जानते हैं खुद भुक्त वोगी हैं मेरी संबेदना है इनके साथ कमल मांकी जानी के साथ कि जब इनको अध्यक्षपत पर निफ्ट किया गया था तब कितना इन विचारे सच किन किन लोगों ने ब्रोथ किया था तो मेरी संबेदना है अध्यक जी के साथ दूसरा यह 24 जो उप्चुना होने जा रहे हैं उन्हें 16 क्वालियर चंबल अंचल में रोमिता जी मैं दावे के साथ कह रहा हूं 16 में से 14 और 15 सीटें कॉंग्रेस पार्टी जीतने जा रही है ठीक है बीज़ेपी के तरफ से जो पक्ष रख रहे हैं कमल माकी जाने जी ऐसे तो मुश्किल हो जाएगी 14 और 15 सीटें जीतने का दावा यहां पर अजीत जी कर रहे हैं और उनका यह भी कहना है कि आप यह कहते पर तो कारकरता शामिल हुए बीजुपी दफ्तर की भी तस्वीर हमने देखी है कि कैसे लोग यहां पर सदस्ता लेने के लिए पहुंचे थे अजीत देखिए उनके जो नेता हमारे इस वर राष्ट के बीजुपी नेता है तो राष्ट के भी लोग तो जी वह खुद कोरना से पीडित हो गयते हैं वह उनको आइक्सलेशन में रखा गया था विजब भी राएंगे उनकी सूचिया तईयां एए उनकी सुचियां तया मेरे पास ती का कोई जानकारी नहीं है कि क्यों भैक्ति जो है ठोड है उनकु को भैक्ती नहीं टूर कि उनके उनकारी नहीं है ज़कि बैकलोग। भी आप कर दोफ पर आप जोड़ City नहीं बengo X तो कमल माखिजानी जी सिंधिया जी चेहरा उने वाले गौलरी चंबल बेल्ट पे उनी के नेटिट में याँ पर चुनाव लड़ने वाले आप लोग निश्चित तोर पर वो तुछ पुरे देश के लोग पी चेहरा हैं पुरे मद्वदेशिक लोग पी चेहरा हैं पिछली सिंधिया जी के दम पर तो आप चुनाव जीते ते पिछली बार गये कह रहे हैं कमल माखिजानी जी हम तो सिर्फ हाथ के पंजे और कॉंग्रेस पार्टी की दम पर चुनाव जीते थे जो हमार हमने जन्ता के सामने अपनी बस्तु इस पस्ट की ती जन्ता उससे प्रवाव इने से उसको सीचा उनको इंग्नॉर करके जो कल पारटी में सामेलो जो लोग और उनको तबज्यो दी जाए मैं कमल माखिजानी जी से पूछना जाओंगा क्या बारेंदर सुखला जी के जाने से भी कोई परकनी पड़ने वाला जाजब सिंग उसवाजी के जाने से भी सब्सक्राइब करेंगे हमारी तो हमारे साथ तो जितना बड़ा धोका हुगा है इतनी बड़ी गद्दारी उससे बड़ी अब क्या होगी ठीक है तो फिलाल तो दोनों ही राजने देख वेल अपना अपना दावा पेश कर रहे हैं और यह कह रहे हैं कि जो 16 सीटे ग्वाले च कॉछ कारे करता कॉंग्रिस में शामिल हुए तो बीजूपी के जो जिला अध्याक्ष हैं उनकी तरफ से दावा किया जा रहा है कि अभी देखे कुछ और कारे करता बीजूपी का दामन भी ठामेंगे जो कि कॉंग्रिस के हैं लेकिन सिर्फ कुछ घडियों को एंतजार किय लेकिन देखना होगा कि उप्चुनाव में किसका पलडा भारी होता है। बहुत शुक्री आप दुनों का मारे साथ जुनने के लिए।